तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung A30s में नया अपडेट आ चुका है, या कह सकते हैं नया सॉफ्टवेयर अपडेट आ चुका है दोस्तों। वहाँ पर कुछ स्टेबिलिटी को इंप्रूव किया गया और कुछ इन्हांस कर दी इन्हांस किया गया सेटिंग्स को, और वहाँ पर सिक्योरिटी पॉलिसी को भी अपडेट कर दिया गया है। जैसे कि सिक्योरिटी पॉलिसी पहले मई की थी, अब उसको भी अपडेट कर दिया गया दोस्तों। ये अपडेट आपको कहाँ मिलेगा, कैसे करना है, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो इसके लिए आपको दोस्तों करना क्या है, आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। जैसे ही आप यहाँ पर मोबाइल की सेटिंग पे जाएंगे दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर की तरफ आपको खुद ही इंटीमेट कर देगा सॉफ्टवेयर अपडेट is available. और अगर आपको यहाँ पर नहीं दिखा रहा है तो आपको यहाँ नीचे की तरफ आना है। नीचे की तरफ आएंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर जाने का सबसे ऊपर आपको मिल रहा है डाउनलोड एंड इंस्टॉल वाला ऑप्शन, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर चेक फॉर अपडेट आएगा, आपको वहाँ पर चेक कर लेना है और आपको यहाँ पर ये बता देगा कि ये अपडेट आ गया है। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर दिखा रहा है अपडेट your phone. नीचे आप देखेंगे what's new, the security of your device had been improve, security को अपडेट कर दिया गया है। और software update can be include limitation, device stability को इंप्रूव किया, जैसे कि मैंने पहले बताया, न्यू और इन्हांस फीचर्स किए गए हैं और फ्यूचर इंप्रूवमेंट टू परफॉर्मेंस, ये सब यहाँ पर कर दिया गया है। और नीचे की तरफ देखेंगे यहाँ पर यहाँ पर सॉफ्टवेयर वर्जन दिया गया और नीचे दिया गया है size one thirty M B, one thirty one M B का ये अपडेट आया है। और साथ में आपको यहाँ पर सिक्योरिटी पेज भी अपडेट हो गया है, वो भी जुलाई का। जैसे कि आपको मैं दिखा दूं पहले, यहाँ पर अपने पास जो पहले सिक्योरिटी अपडेट था, जो कि पहले सिक्योरिटी अपडेट था अपने पास, यहाँ देखेंगे आप मई का था, 1 मई 2021 की सिक्योरिटी अपडेट थी। बट अब मैं इसको अपडेट करूँगा तो यहाँ पर सीधा मेरे पास जुलाई की सिक्योरिटी अपडेट आ जाएगी। तो अब मैं इसको कर लेता हूँ दोस्तों अपडेट, दो की one thirty one M B का अपडेट है। तो आपके मोबाइल की इंटरनेट की स्पीड या आपकी वाईफाई की इंटरनेट स्पीड के हिसाब से ये डाउनलोड हो जाएगा। अब मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ पर डाउनलोड। दोस्तों यहाँ पर मैंने डाउनलोड पे लगा दिया है। अब इसके डाउनलोड होने के बाद इसको चालू करके देखते हैं इसमें क्या नया अपडेट आया है और क्या नए फीचर्स आए। अगर मुझे लगेगा कि तुरंत ही कुछ नए फीचर्स होंगे तो मैं आपको आगे बता दूंगा। अगर मुझे लगता है कि अभी कुछ मुझे नहीं लग रहा तो आपको मैं नेक्स्ट ईयर वीडियो में उसको बताऊंगा कि कुछ नए अपडेट्स आए हैं। तो आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ मेरे मोबाइल की नेट की स्पीड थोड़ी अच्छी है, तो यहाँ पर फटाफट ये डाउनलोड हो जा रहा है। वो भी ज़्यादा एम बी का तो है नहीं, one thirty one M B का यहाँ पर सिर्फ आया है। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पहली बार आए हो, अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। क्योंकि मैं सैमसंग के ऊपर वीडियो बनाता रहता हूँ सैमसंग गैलेक्सी पे, तो आपको सबसे पहले वहाँ पर अपडेट मिल जाए। दोस्तों देख सकते हैं ये मेरे पास डाउनलोड हो चुका है। अब मैं डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर कर लेता हूँ इंस्टॉल नाउ पे क्लिक। जैसे यहाँ पर इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपका मोबाइल यहाँ पर ऑटो रीस्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों जैसे कि मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि जब भी आप अपने मोबाइल को सॉफ्टवेयर अपडेट करें उसके पहले आपका मोबाइल की जो बैटरी है 50% के अबव होनी ही चाहिए। अगर आप 50% के कम पे मोबाइल को सॉफ्टवेयर अपडेट करते हैं तो वहाँ पर आपके मोबाइल की प्रॉब्लम हो सकती है। बाय the way अगर बैटरी बीच में ख़त्म हो जाए तो हमेशा आप अब ध्यान रखिए आपकी मोबाइल की जो बैटरी है 50% के अबव होना चाहिए, या तो फिर अपने मोबाइल को आपको चार्ज पे लगा के उसको अपडेट करना चाहिए दोस्तों।
ये आप देख सकते हैं दोस्तों मेरा मोबाइल अब रीस्टार्ट हो चुका है। रीस्टार्ट होने के बाद आप देख रहे होंगे यहाँ पर यहाँ पर सैमसंग A30s का मोनो आ गया और यहाँ पर अपडेटिंग चालू हो चुकी है। आपको दिख रहा होगा दोस्तों ये अपडेट होना चालू हो गया है मेरा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों फाइनली ये अपडेट होने ही वाला है, मतलब कि लास्ट स्टेप में ही है। Phone is updating optimise app, जो कि 450 ऐप्स को ऑप्टिमाइज़ कर लिया गया है। अब इसके बाद डायरेक्ट मेरा मोबाइल अब चालू होगा आगे। इसके बाद देखते हैं दोस्तों क्या क्या नए चेंजेस आए हैं, क्या नया अपडेट में क्या स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है और कौन से सिक्योरिटी यहाँ पर अपडेट दिया गया है। जैसा कि उन्होंने पहले ही बता दिया था कि जुलाई का है, बट फिर भी कंफर्म करेंगे जब इसके बाद अपडेट होगा, मतलब स्टार्ट होगा मोबाइल, उसके बाद कंफर्म और हो जाएगा कि कौन सा यहाँ पर सिक्योरिटी पैच अपडेट आ चुका है। तो अब ये फाइनली रीस्टार्ट हो गया है मेरा मोबाइल। तो थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेता है, आप देख रहे होंगे ऊपर डेट एंड टाइम आ चुका है। तो जब पहली बार स्टार्ट होता है तो बहुत टाइम लेता है जब भी, क्योंकि बीच में प्रोसेसिंग भी चल रही होती है बैकग्राउंड पे, तो थोड़ा वेट करना है। और वहाँ पर आपका फिंगरप्रिंट और पैटर्न, कुछ फिंगरप्रिंट और आपका फेस अनलॉक काम नहीं करता, आपको अपना पिन या पैटर्न जो भी लगा हो वही लगाना पड़ता है। और ऊपर की तरफ आप नोटिफिकेशन पे देखेंगे तो वहाँ पर भी आपको दिख जाएगा कि आपका मोबाइल अपडेट हो रहा है। बैकग्राउंड में आपको दिख रहा होगा फिनिशिंग सिस्टम अपडेट आपको दिख रहा है यहाँ पर फिनिशिंग सिस्टम अपडेट। ये ज़्यादा से ज़्यादा फाइव मिनट्स लेगा, उसके बाद ये पूरा सिस्टम अपडेट हो जाएगा। इसको होने देते हैं, उसके बाद चलेंगे सेटिंग में। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे दोस्तों एक आपको एक से अलग से नोटिफिकेशन आई है, complete software update, click to get started. तो यहाँ पर भी क्लिक करके देख लेते हैं यहाँ पर क्या नया दिया गया है, कौन से नए ऐप को बोल रहा है अपडेट करने को या इंस्टॉल करने को बोल रहा है। तो मैंने वहाँ पर क्लिक कर दिया, बट थोड़ा प्रोसेस लेगा कि पहले से ही फिनिशिंग सिस्टम अपडेट चल रही थी, इसके कारण वो अपडेट प्रोसेस होने में थोड़ा टाइम लगेगा। जैसे ही मैंने वहाँ पर क्लिक करा तो यहाँ पर ये ऑप्शन खुल चुका है, complete your software update, discover new app, discover new app that compatible with new upgrade device. तो यहाँ पर मैंने करा कन्फिग कंटिन्यू पे। जैसे ही मैं यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा तो एक प्रोसेस आगे चलेगी, starting one hand operation plus optimise. अब यहाँ पर कुछ नए ऐप्स को सपोर्ट करने को मिल गया होगा, इस चक्कर में आपको बोल रहा है। यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे इतनी सारी ऐप आपको बता रहा है। और नीचे आप देख सकते हैं दोस्तों जो ऊपर ऑप्शन चल रहा था सॉफ्टवेयर अपडेट का, your phone has been updated हो गया है। अब मैंने यहाँ पर ओके कर लिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों ये नई ऐप का सपोर्ट बता रहा है आपको। यहाँ पर कोई नए ऐप को ऐप को इंस्टॉल करना हो तो ठीक है, आप उनको राइट पे क्लिक कर दीजिए, नहीं तो उसको अनक्लिक करके आप इसको कंटिन्यू फिनिश कर दीजिए। तो यहाँ पर आपका अपडेट फिनिश हो गया हैंड। दोस्तों अब हो चुका है फाइनली अपडेट। इसके बाद आपको जाना है अपने मोबाइल की यहाँ पर सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ वापस जाना है आपको सॉफ्टवेयर अपडेट में। सॉफ्टवेयर अपडेट में जाएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे आपका मोबाइल अब अपडेट हो चुका है, फुली अपडेट बताएगा। अगर आप चेक करेंगे तो आपको बता देगा अभी कोई अपडेट अवेलेबल नहीं है, मतलब कि आपका मोबाइल पूरी तरह से सॉफ्टवेयर अपडेट हो चुका है, आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों सिक्योरिटी पेज भी आपकी एक जुलाई की अपडेट हो चुकी है, जैसा कि मैं पहले ही बता रहा था। आप यहाँ पर आके देखेंगे, चेक करेंगे तो आपको यहाँ पर पता लग जाएगा कि आपकी जो मोबाइल की सिक्योरिटी अपडेट है एक जुलाई की हो चुकी है, जो कि अभी मैंने पहले बताया था आपको स्टार्टिंग में, तो वहाँ पर मई की थी, अब यहाँ पर जुलाई की सिक्योरिटी अपडेट हो गई है। दोस्तों सेटिंग में मैं अबाउट में फ़ोन में आ गया हूँ। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद मैं यहाँ पर आया सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे। सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में आप सबसे ऊपर देखेंगे यहाँ पर वन you I three point one ही है अपडेट, वहाँ पर कोई चेंजेस नहीं हुआ। और नीचे वहाँ पर एंड्रॉइड इलेवन आपका जो कि पहले ही था वो हो चुका है। और Google Play Store system update आपका एक जून का है। और लेटेस्ट अपडेट में यहाँ पर आपकी सिक्योरिटी पेज को अपडेट कर दिया गया है जो कि वन जुलाई पे। बस यही नया अपडेट था। उम्मीद है कि दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment कर सकते हैं। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you.